हेलो बच्चों, ITI के जो बैक पेपर के जो ADMIT CARD थे वो आने लगे हैं। आप अपने मोबाइल से किस प्रकार से ADMIT CARD निकालें इसकी पूरी जानकारी मैं वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाऊंगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग वन बाय वन और जो स्टेप जो मैं फॉलो करूंगा आप उसको फॉलो करें। तो मैं उम्मीद करता हूं कि सबसे पहले आप लोग अपना गूगल ओपन कर लेंगे। गूगल में आप लोग N C V T M I S डालेंगे। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर एक N C V T M I S यहाँ पर है। तो जैसे ही मैं N C V T M I S डालूँगा यहाँ पर, यहाँ मैं क्लिक करूँगा और देख पा रहे होंगे N C V T M I S में क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आ रहा होगा कि ट्रेनी प्रोफाइल। इस ट्रेनी प्रोफाइल में हम क्लिक करेंगे। जैसे ट्रेनी प्रोफाइल में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ रहा होगा रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, फादर नेम और जो डेट ऑफ बर्थ है, जो इमेज होगी उसको मैं अभी रिफ्रेश कर देता हूँ तो प्रॉपर तरीके से आ जाएगी। तो यहाँ पर अभी बच्चे का जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर वो डालना है। और ये डालने से पहले बता दूँ जो डबल जीरो होते हैं उसकी जगह पर हमें क्या डालना है, कैपिटल आर। तो यहाँ पर कैपिटल आर डालना है, फिर one nine zero eight zero something ऐसा कुछ डालना है। तो मैं डाल के दिखाऊंगा और आपको ये दिखाऊंगा कहाँ पर आप ADMIT CARD निकाल सकते हैं, कहाँ से। तो सबसे पहले ये अपने स्टेप फॉलो जो करना है कि ट्रेनिंग प्रोफाइल पे जाना है और ट्रेनिंग प्रोफाइल पे जाने के बाद इतनी इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। यदि ये इन्फॉर्मेशन नहीं है तो आप लोग अपना ADMIT CARD नहीं निकाल सकते हैं। तो आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए, फादर नेम पता होना चाहिए, डेट ऑफ बर्थ और अपनी जो इमेज है यहाँ पर निकल के आ रही है उसको आप डालेंगे। तो मैं अभी एंट्री करने जा रहा हूँ आपके सामने और दिखाऊंगा कहाँ पर कैसे आप लोग अपना ADMIT CARD download कर सकते हैं। आप देख पा रहे होंगे मैंने जो इसकी एंट्री थी वो मैंने फिल कर दी है। बस अब इमेज एंट्री करनी है और जैसे मैं इमेज की एंट्री करूंगा तो यहाँ पर आपका जो प्रोफाइल है ओपन होके आ जाएगी। तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि किस प्रकार से आपकी प्रोफाइल ओपन होगी। आप देख पा रहे हैं ये प्रोफाइल ओपन हो चुकी है। ये स्टूडेंट है मांडवी गुप्ता, तो इसकी प्रोफाइल ओपन हो चुकी है। तो अभी जैसे मैं नीचे इस पर जाऊंगा तो वहाँ पर आ रहा होगे जो भी ऑप्शन आएंगे, तो वहाँ पर मैं ऑप्शन पर जाकर वहाँ पर दिखा दूंगा कि किस प्रकार से आप लोग अपना जो ADMIT CARD है वो डाउनलोड करेंगे। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कई सारे सेक्शन आ रहे हैं। यहाँ पर सीबीटी हॉल टिकट और मार्कशीट और सर्टिफिकेट प्रिंट। तो इस बच्चे के कुछ मार्क्स कम थे तो ये एग्ज़ाम देने के लिए एलिजिबल है। तो यहाँ पर जो ये जो यहाँ पर लिख के आ रहा है सीबीटी हॉल टिकट, यहाँ पर क्लिक करने से आपका जो हॉल टिकट है वो जनरेट हो जाएगा। अभी फेज़ वन के एग्ज़ाम स्टार्ट हो गए हैं। उस फेज़ वन की मैं लिस्ट भी दिखा दूंगा कि तीन तारीख से आपके पेपर हैं, क्योंकि बच्चों को पता भी नहीं कि पेपर कब से हैं। तीन तारीख से पेपर स्टार्ट हैं, ये सच्चाई है। पर हो सकता है कि अभी आपका ADMIT CARD download ना हो। यदि आपका ADMIT CARD download नहीं होता यानी कि आपका जो फेस है वो सेकंड फेज़ में आपका एग्जाम होगा, सेकंड या थर्ड फेज़ में। तो फेज़ वाइज आपके एग्ज़ाम होंगे और फेज़ वाइज आपके ADMIT CARD download होंगे। पर ये वीडियो उन लोग बच्चों के लिए है जो लोग अपना ADMIT CARD खुद निकालना चाहते हैं। तो मैं बता दूं आप लोगों को कि इसी प्रकार के जो प्रोसेस जो मैंने अपनाया है उससे आप लोग अपने admit card CBT hall ticket यहीं से जनरेट कर सकते हैं। आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिख के आ जाएगा कि यस आपका डाउनलोड हो रहा है। अभी क्या लिख के आ रहा है कि अभी जो भी है अभी उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो अभी नहीं है। यदि जैसे ही फेस में इसका लिस्ट आ जाएगी तो उसके जो ADMIT CARD है वो अलाउ हो जाएंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ इसी प्रकार से आप लोग अपना ADMIT CARD निकाल सकते हैं। अब बात रही तीन तारीख में किन किन बच्चों का एग्जाम है, उसकी मैं लिस्ट आप तक दिखाता हूँ। हो सकता है पहुँचा भी दूंगा यदि मेरे WhatsApp group WhatsApp group से यदि जुड़ जाते हैं तो। WhatsApp group जो मेरा है seven three one eight one six zero eight zero eight, आप मेरे WhatsApp group से जुड़ जाइए। तो मैं आप लोगों को इसकी इन्फॉर्मेशन जो भी फेस वाइज जो लिस्ट होती है वो भी मैं आपको देखता रहूँगा, क्योंकि बच्चे लोग परेशान होते हैं, वहाँ पर जाकर आप लोग अपना सर्च भी कर सकते हैं क्या मेरा एग्ज़ाम फेस वाइज है कि नहीं है, किस फेस में मेरा एग्ज़ाम है। तो अभी फेज़ वन चल रहा है, उसकी लिस्ट में आप तक मैं पहुँचा सकता हूँ। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि वो मैं लिस्ट आपको अभी दिखाने जा रहा हूँ एक, एक मिनट में। तो आप लोग देखिएगा कितने सारे बच्चों के जो लेफ्ट ओवर बच्चे हैं, जो आपके फेल बच्चे हैं, उन सबके एग्ज़ाम होने वाले हैं तीन तारीख से। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर, यहाँ पर एक लिस्ट में दिखा रहा हूँ, यहाँ बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है। तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ साफ-साफ लिखा हुआ है तीन तारीख को पाँच बजे से सात बजे पेपर, यानी कि इवनिंग सेशन पेपर है, इलेक्ट्रीशियन का बच्चा है। और ये जो सेंटर गया है बता रहे हैं ब्रह्मनगर, ये झांसी, ये सेंटर झांसी में गया हुआ है। और ये बच्चा जो है दो हज़ार अठारह का बच्चा है, टू ईयर कोर्स था। तो इसी प्रकार की जो लिस्ट है वो मेरे पास पड़ी हुई है और इनमें उन बच्चों के नंबर भी हैं, रोल नंबर भी हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं रोल नंबर दिए गए हैं, नाम भी दिए गए हैं। तो यहाँ पर आके चेक भी कर सकते हैं किनका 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 एग्ज़ाम है। तो मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ पर लाख बच्चे हैं, कई सारे बच्चे हैं। देखिए ये भी दिखा रहे तेरह हज़ार बच्चे, देखिए अभी चला तेरह हज़ार, अभी मैं नीचे और जाऊँगा तो फोर्टीन थाउजेंड, फिफ्टीन थाउजेंड, कई सारे बच्चों के अभी एग्ज़ाम अभी बाकी हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इसी प्रकार से आप लोगों को मैं इन्फॉर्मेशन देता रहूँगा। फेस वाइज आपके एग्ज़ाम हो रहे हैं तो ये घबराइएगा नहीं कि आपको किस फेस में एग्ज़ाम है। आपके कॉलेज आपको इन्फॉर्म करेगा कि आपका, आपका एग्ज़ाम इस फेस में है। ये देख पा रहे होंगे सभी तीन तरह के एग्ज़ाम में नौ से ग्यारह, यानी कि जो दो घंटे में एग्ज़ाम हो रहा है, थ्योरी के एग्ज़ाम दो घंटे में, जो भी कुछ है तो आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। क्योंकि ये जो एग्ज़ाम है दो दो घंटे के, इसका मतलब क्या है कि उसका एग्ज़ाम छूट गया था, इसलिए उसको ज़्यादा समय दिया गया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।